अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी bakra Eid special crispy juicy mutton chop fry की रेसिपी, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती हैं और बनाने में तो बहुत इजी हैं। तो इस बकरा ईद पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सच में आपका दिल खुश हो जाएगा, इतनी टेस्टी बनेंगी। और अगर आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं तो ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया। तो सबसे पहले हमें चाहिए यहाँ पर एक किलोग्राम मटन चॉप। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से थोड़ी सी बड़े साइज़ के लिए, आप जैसे चाहें वैसा साइज़ में ले सकते हैं। और अच्छे से इसको क्लीन कर लिया, अब एक प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो देखिए यहाँ पर मैं हाफ कप पानी ऐड कर रही हूँ, वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। और इसी के साथ ही इसमें नमक भी ऐड करेंगे। तो देखिए वन टीस्पून यहाँ पर मैं नमक ऐड कर रही हूँ और खूब अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब प्रेशर कुकर का लिड लगा देंगे। एक विसिल हाई फ्लेम पर लेना है, दस minute low to medium flame पर पकाना है। और देखिए यहाँ पर 10 मिनट पकने के बाद यहाँ पर हमने खोल कर देख लिया। अगर आपको लगे कि इसमें पानी वगैरह है तो इसको हाई फ्लेम पर थोड़ा सा ड्राई कर लीजिएगा। चॉप हमें 80 परसेंट तक कुक करनी है, इसको गलाना है। अब यहाँ पर देखिए ये अच्छे से पक चुके हैं, ड्राई हो चुकी है, इसको साइड कर दिया। यहाँ पर हम बनाएंगे इसका मैरिनेशन। तो टू टेबल स्पून एक बोल में हमने बेसन ऐड कर दिया है और यहाँ पर हम ऐड करेंगे कॉर्नफ्लावर। तो देखिए यहाँ पर मैं फोर टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर रही हूँ। अभी हम इस तरह से बनाएंगे, बाद में मिक्स करेंगे, अगर कम लगेगा तो और ऐड कर लेंगे। अब देखिए इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, खूब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और इसी के साथ ही यहाँ पर हम ऐड करेंगे देखिए थोड़ा सा फूड कलर कलर। तो यहाँ पर मैं रेड फूड कलर यूज़ कर रही हूँ, वन फोर टी स्पून। तो ये मिक्स कर लेंगे। कलर डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी में होना चाहिए। ये हमारा बैटर बनकर तैयार हो चुका है। अब एक बोल लेना है, इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में हमें लेना है, सबसे पहले हमें यहाँ पर वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। और यहाँ पर हमने तीन बड़े चम्मच दही लिया था, जिसको हमने छन्नी में डालकर रख दिया। इसका सारा पानी निकल गया, एक घंटे के लिए रख दिया था, तो ये ऐड कर लिया है। अब कुछ पाउडर मसाले जाएंगे। तो यहाँ पर हमें लेना है वन टेबल स्पून मोटा कुटा हुआ धनिया, हाफ टी स्पून हल्दी powder, one tablespoon chilli flakes, half teaspoon लाल मिर्च पाउडर और वन टेबल स्पून कसूरी मेथी, जिसको हमने रोस्ट कर कर क्रश कर लिया। हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर, वन फोर टी स्पून अजवाइन ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून काला नमक ऐड करेंगे। तो अजवाइन पेट के लिए बहुत अच्छी होती है, डाइजेशन के लिए, तो ये ज़रूर ऐड कीजिएगा। नहीं पसंद करते तो स्किप भी कर सकते हैं। अब खूब अच्छे से मसालों को यहाँ पर हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हमने जो बैटर बनाया था ना, बेसन और कॉर्नफ्लावर का, वो मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरह से, तो खूब अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा।
और देखिए, अब यहाँ पर हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। तो हाफ़ टी स्पून के करीब यहाँ पर मैंने नमक ऐड कर दिया है, जो हमने मैरिनेशन बनाया है, उसका मसाला नमक अभी ऐड किया है, क्योंकि हमने चॉप जो फ्राई बॉयल की थी, उसमें उसका नमक ऐड कर दिया था। तो अब देखिए यहाँ पर खूब अच्छे से मिक्स करने के बाद अब यहाँ पर जो चाप है ना, उस पर हम ये मैरिनेशन अच्छे से लगा लेंगे। लगाने के बाद इस तरह से अब इनको फ्राई कर लेना है। तो देखिए बहुत थे कि यहाँ पर जो बैटर है वो नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा पतला ही रखिएगा ताकि अच्छे से कोटिंग हो जाए। अब एक पैन में हमने ऑयल को गर्म कर लिया पहले हाई हीट पर, उसके बाद फ्लेम को थोड़ा सा लो टू मीडियम कर दिया। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें ना चाप को फ्राई करना है। एकदम हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे, अगर हाई फ्लेम पर करेंगे तो बाहर से तो ये जल जाएँगे, काली हो जाएँगे, अंदर से कच्चे रह जाएगा जो बेसन वगैरह हमने डाला है। तो देखिए बिना कोटिंग उतरे इस तरह से आप देख सकते हैं, इसकी कोटिंग बिल्कुल भी नहीं उतरी है, अच्छे से ये फ्राई हो गई, खूब अच्छे से हमने इसको फ्राई कर लिया तीन से चार मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर। उसके बाद एक मिनट के लिए हाई कर कर इनको फ्राई कर लिया, अच्छे से क्रिस्पी हो गए। अब इनको हमें एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेना है। तो देखिए कलर कितना अच्छा है, एकदम क्रिस्पी से हैं। तो यहाँ पर हम एक बोल में डालेंगे। और आज की मेरी ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा चाट मसाला भी स्प्रिंकल करेंगे इस तरह से। तो आप जितना चाहें उतना चाट मसाला इस पर डाल सकते हैं। और लेमन जूस देखिए यहाँ पर थोड़ा सा लेमन जूस डाला है, ये दोनों चीज़ें डालकर, क्योंकि इसके बिना तो ये अधूरी है, इसी से इसका असली टेस्ट आता है। तो ज़रूर बनाइए इस तरह से। यहाँ पर मिक्स कर लेंगे, आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं, एकदम क्रिस्पी सी बनकर तैयार हुई हैं। अब इसके साथ हम सर्व करेंगे चटनी। चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, तीन तरह की मैंने बारबेक्यू वाली चटनी आपके साथ शेयर की हुई है, तो आप चेक कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी, बहुत ही सॉफ्ट मॉइस्ट अंदर से बनकर तैयार हुई हैं, बाहर से एकदम क्रिस्पी हैं। तो इस तरह से आप बनाइए, सच में आपको बेहद पसंद आएंगी। और अब तक आपने जितनी भी जो चॉप फ्राई की होंगी तो आप इस रेसिपी को फॉलो कर कर बनाएंगे, आपकी कोटिंग बिल्कुल भी नहीं उतरेगी। क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हमारी जो बारबेक्यू मतलब कोई भी चीज़ फ्राई करते हैं तो उसकी कोटिंग उतर जाती है, तो इस रेसिपी को फॉलो कर कर आप बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी कोटिंग नहीं उतरेगी। तो रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करती हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो bakra eid से रिलेटेड जो भी रेसिपी चाहिए हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।